तो आज आप बना जा रहा गुड़ की बहुत ही ज़बरदस्त बर्फ़ी, जो कि मात्र पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाए जाए और बिना ज़्यादा तामझाम के फटाफट बिना तैयारी के मात्र दो सामग्री से यह बनकर तैयार हो जाए जाए। अगर थे मीठो खाबा को बहुत शौकीन हो तो यह बहुत ही हेल्दी बर्फ़ी बनकर तैयार होगी, एकदम सॉफ्ट मुँह में गुड़ वाली। तो चलो इन बनाबो शुरू करा चा। राम राम सा, मैं छू निशा और art of cooking with Nisha में थारो घणो घणो स्वागत है। तो इनकी खातर मैं 200 ग्राम ले ली अड़े काजू। काजू अड़े थे एक टुकड़ी वाला भी ले सको छो या फिर मेरी तरह से इन तरीका से साबुत वाला काजू भी ले सको छो। यान मैं आधा घंटा पहले ही फ्रिज के मायने ठंडा हुआ खातर मेल दी ताकि जब मैं यान पीसूँ तो एक मायने ऑयल रिलीज़ ना हो। तो अब अड़े मैं ले लीजिए एक मिक्सर जार और एक मायने डाल देंगे आप काजू और इन तरीका से बंद चालू बंद चालू करके आप मिक्सिंग चलाऊँगा जिसे एक मायने ऑयल रिलीज़ ना हुए। अगर ऑयल रिलीज़ हो जाएगा तो अपनी बर्फ़ी बिल्कुल भी चोखी कौन बनेगी। तो इन तरीका से देख सको कितना अच्छो पाउडर फॉर्म का मायना अपनो काजू पिसर तैयार हो जाए। अभी ना आप एक चालने के मायने इन तरीका से छान लेंगा। तो चम्मच की सहायता से छान अपन इन तरीका से जिस तरीके से वीडियो में देख पा रहे हो। तो यह छोटी छोटी बातें से अपनी जो बर्फ़ी है वह परफेक्ट बनकर तैयार होगी। जैसे कि अपन पहले काजुआ ने फ्रिज के मायने ठंडो हुआ खातर मेलनू चाहिए ताकि वे अच्छी तरह से पाउडर फॉर्म के मायने पिस सकी और मिक्सर जार अपन बंद चालू बंद चालू करके नहीं चलानू है। तो लास्ट के मायने जब काजुआ की इन तरीका से टुकड़ी से बच जाए तो आप चम्मच की सहायता से इन तरीका से फोड़ लेंगा और जो सारा काजू है वन चम्मच की सहायता से इन तरीका से निकाल लेंगा। तो थे देख सको जो आपने जो काजुआ को पाउडर है वह अच्छी तरह से छन चुकी हो जाए और एकदम पाउडर फॉर्म में है। अब आप अड़े ले लेंगा सौ ग्राम गुड़ तो 200 ग्राम अपना काजू चा और 100 ग्राम ले लेंगा पड़े गुड़। तो अड़े आप उन तोल के नहीं लेंगा, एक्स्ट्रा में लेंगा तो अपनी जो बर्फ़ी है वह खराब होगा गुड़ है। तो काजुआ को आधो अपन अड़े गुड़ लेनू छे, सौ ग्राम अड़े में तोलर के गुड़ ले ली अब गैस में रख देंगे एक पैन और गुड़ ने डाल देंगे पैन के मायने। ये गुड़ ने मैं पहले से ही चाकू से काट के तैयार कर रखी छू। दो से तीन छोटी चम्मच डाल देंगे एक मायने पानी की। पानी अपन अड़े ज़्यादा कौन डालना, बस इतना डालना है कि एक मायने अपनो जो गुड़ है वो अच्छी तरह से पिघल जाए। तो थे देख सको जो आपने जो गुड़ है वह पिघल वो शुरू हो चुके है। अब एक तार की चाशनी बनाना चाह अपन एक मायने तो अपनो गुड़ अच्छी तरह से पिघल चुके है तभी ना अपन देख लेंगा। तो एक मायने झाग बनना शुरू हो चुकी अच्छी। तो अब एक मायना आप एक बार चेक कर लेंगा, पीछे चम्मच से इन तरीका से ले लेंगे गुड़ ने और हाथ के मायने इन तरीका से लगा देख लेंगा। तो एक तार की चाशनी अपनी बन चुकी है। अब एक मायना आप जो काजू पीस कर तैयार कराया था वह डाल देंगा और इन अच्छी तरह से गुड़ के साथ मिक्स कर देंगा। तो चम्मच ना फनड़े लगातार चलाते रहना चाहिए क्योंकि काजू बहुत जल्दी तड़क मायन चिपकी जी। तो गैस की फ्लेम अड़े मैं लो टू मीडियम कर ली छूँ और लगातार इन्हीं तरीका से चलाता रहूँगा, बिल्कुल भी चम्मच न कौन छोड़ना आपने, इन बात को ध्यान रखना है, नहीं तो आपने जो काजू है वह तड़क मायन लग जाएगा और बर्फ़ी बिल्कुल भी अच्छी कौन बनेगी। तो लगातार इन तरीका से चलाते रहना चाहिए जब तक कि गाढ़ू न हो जाए। तो लो टू मीडियम गैस का माला आप तीन से चार मिनट की खातिर इन लगातार इन तरीका से चलाते रहना चाहिए ताकि आपने जो बर्फ़ी है वह अच्छी तरह से पक जाए। तो थे देख सको छो काजू के मायने कितनी अच्छी शाइनिंग अब शुरू हो चुकी है और आपने जो मिक्सर है वह भी थोड़ा सो गाढ़ो भी शुरू हो चुकी है। और बस अभी इन्हें एक मिनट की खातर और पका लेंगा ताकि जो काजू छी वे अपना ऑयल रिलीज़ कर दी और जब पैन छोड़ना शुरू कर दे वो टाइम अपने गैस बंद कर देना है। तो अड़े मुनीन बनाते हुए एक मिनट और हो चुकी है, थे देख सको छो अपना काजू छी वे पैन ने छोड़ना शुरू कर दिया जी। तो बस अपन इतने पकाणु छे, अब गैस ने कर देंगे अड़े बंद। और बंद गैस के मायने ही इन्हें इन तरीका से चम्मच से चलाता रहूँगा ताकि अपने जो काजू छी वे नीचे तड़क मायने न लगी। तो इतने या थोड़ा सो और गाढ़ हो जाएगा। अड़े मैं एक प्लेट ले ली छूँ, मायने लगा देंगे आप आधी छोटी चम्मच घी की। अड़े मैं देसी घी का उपयोग कर रही हूँ। तो घी के मायने पूरी बर्फी के मायने आप अड़े ही उपयोग में ले रहा था, इस पहले आप बिल्कुल भी घी का उपयोग कौन कराया। तो घी ने प्लेट में अच्छी तरह से चारों तरफ मैं ग्रीस कर दी छूँ। अब आपने जो काजू और गुड़ को पेस्ट छो वह निकाल देंगा इन तरीका से प्लेट के मायने। इन टाइम इन आप सावधानी पूर्वक निकालेंगा क्योंकि अब बहुत तेज गर्म है। अब छोटी चम्मच ले लेंगा और इन तरीका से आप इन्हें अल्ट पलट करनी हल्को सो ठंडो कर लेंगा। उसके बाद में आप हाथ से इन्हें लोया की तरह बना लेंगा और इन्हें बेल लेंगा। तो थोड़ा बहुत इन्हें इन तरीका से आप ठंडो करांगा। तो यह हल्को सो ठंडो हो चुके है और गाढ़ो भी हो चुके है, देख सको छो। अब आप हाथ की सहायता से इन तरीके से आप इन्हें जय रोटी को लोयो बनाओ उन तरीके से इनको लोयो बना लेंगा और हाथ हमारे थोड़ा सो घी लगा लेंगा ताकि हाथ हमारा न चिपके बिल्कुल भी। और बेलन का भी आप घी लगा लेंगा इन तरीका से। अब इन आप रोटी की तरह मोटी मोटी सी बेल लेंगा प्लेट के माए नहीं। तो इन तरीका से प्लेट ने उठा उठा के मैं इन बेल ली थी, देख सको छो। और अभी ना आप इस समय ही काट लेंगा क्योंकि या जब सूख जाएगी या फिर बिल्कुल ठंडी हो जाएगी तो अच्छी तरह से एक मायने कट को लगेगा। तो कट आप अनुसार खाया का भी लगा सको छो, या तो बर्फी की नाय लगा सको छो या फिर मेरे तरीका से kaju ki katli की नाय लगा सको छो। तो मैं यहाँ kaju katli की नाय काट रही हूँ। तो ये बर्फी खाबा में इतनी टेस्टी लगी थी और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएंगी। तो यहाँ थे देसी चाकलेट को नाम भी दे सको छो जो कि मुंह में जाते ही घुल जाएंगी। तो एक बार यह रेसिपी मेरे ख्याल में ज़रूर बना ट्राई कर जो। थाने यह रेसिपी कहाँ की लगी प्लीज़ कमेंट करके बता जो ज़रूर। और मेरे चैनल ने सब्सक्राइब कर जो, शेयर कर जो, लाइक कर जो और बेल आइकन ने ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आवाली वीडियो की नोटिफिकेशन थारे तक पहुंच जाए। अगर यह बर्फी थी थारा टाबरान दो छो तो वे इतना खुश और खाएंगा कि चॉकलेट ने भूल जाएगा। तो यह रेसिपी एक बार ज़रूर बना ट्राई कर जो। अगर मैं थाने ये बर्फी ने तोड़ के दिखाऊं छूं तो एकदम सॉफ्ट तरीका से टूट जाए जाए और मुंह में बिल्कुल जाते ही घुल जाए जाए। तो एक बार ये रेसिपी थे ज़रूर ट्राई कर जो। और यह वीडियो देखबा खातर थारो बहुत बहुत धन्यवाद।